जय हिंद साथियों, नमस्कार। स्वागत है मित्र आप सभी का आपके अपने चैनल पर। तो आप लोग फटाफट जुड़ जाएं। आपकी क्लास स्टार्ट हो चुकी है जो कि Uttar Pradesh police assistant operator और हेड ऑपरेटर के लिए चलाई जा रही है। ये हिंदी का टेस्ट नंबर 24 है। इससे पहले मैंने 23 तक कवर किया है। अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर क्रमवार अध्ययन कर ले मित्र। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टेस्ट चल रहा है, बाकी क्लासेस भी चल रही हैं, आप सभी क्लासेस लेते रहिएगा, एक भी क्लास मिस मत करना मित्र, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लासेस चल रही हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने पेश करते हैं, सभी भाई बहन इसका राइट आंसर दे देंगे। एक बार सभी मित्र क्लास को शेयर कर देंगे ताकि और भी फ्रेंड्स हमारे साथ जुड़ सकें, उन्हें भी इस क्लास का लाभ मिल सके मित्र। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट यानी 114 है आपके सामने, व्यंजन कितने होते हैं? व्यंजन कितने होते हैं? व्यंजनों की संख्या आपसे पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर 114, फटाफट आंसर दे देंगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल सही जो बता रहे हैं 33, बिल्कुल सही बता रहे हैं। व्यंजनों की संख्या जो है ये 33 होती है। अगर स्वर पूछा जाए तो 11 होते हैं। अंक और आह जो है मित्र ये अयोगवाह होते हैं। तो पूछा था व्यंजन कितने होते हैं, तो 33 इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। 115 है आपके सामने, फटाफट आंसर देंगे। वर्तनी की दृष्टि से कौन शुद्ध है? कौन सा शुद्ध लिखा गया है? फटाफट आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर 115 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही शुद्ध शब्द पूछ रहा है तो अंतर्ध्यान बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखा है। षष्ठम नहीं होता, षष्ठ होता है। अनुषांगिक नहीं होता, आनुषंगिक होता है। सहस्त्र नहीं, सहस्त्र होता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये वाले बिल्कुल सही है मित्र। नेक्स्ट है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपसे पूछ रहा है, निम्नलिखित में से किस शब्द में उपसर्ग है? निम्नलिखित में से किस शब्द में उपसर्ग है? 116 आपके सामने है, फटाफट आंसर दे देंगे मित्र। जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया है प्लीज कर देंगे। तो 116 का जिसका आ रहा है पराजय, बिल्कुल सही आ रहा है। पराजय में उपसर्ग लगा है परा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। जय जो है मित्र इसमें मूल शब्द है और परा इसमें उपसर्ग है। नेक्स्ट है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। चूरन का तत्सम शब्द है। चूरन का तत्सम शब्द कौन सा है? 117 है आपके सामने, फटाफट आंसर दे देंगे। तो बिल्कुल सही जो बता रहे हैं चूर्ण, बिल्कुल सही बता रहे हैं। चूर्ण का तत्सम शब्द जो है ये चूर्ण होता है, ऑप्शन नंबर बी वाले बिल्कुल सही हैं। नेक्स्ट है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। तद्भव शब्द का चयन कीजिए, तद्भव शब्द का चयन करना है। 118 है आपके सामने, फटाफट आंसर दे देंगे। तो बिल्कुल सही तद्भव शब्द का पूछ रहा है तो निडर इसका राइट आंसर हो जाएगा। और निडर का जो है ये तत्सम क्या होता है? निर्डर होता है, इसलिए पूछ रहा था तद्भव, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 119, फटाफट आंसर देंगे। हिंदी में कृत प्रत्ययों की संख्या कितनी है? हिंदी में कृत प्रत्ययों की संख्या कितनी है? फटाफट आंसर दे देंगे।
तो बिल्कुल सही, हिंदी में कृत प्रत्ययों की संख्या जो है ये 28 है। ऑप्शन नंबर ये वाले बिल्कुल सही हैं। नेक्स्ट है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपसे पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों है? स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों में प्रयोग किया जाता है, वो कौन सा शब्द है? 120 आपके सामने है, फटाफट आंसर दे देंगे। तो बिल्कुल सही जो बता रहे हैं हार, बिल्कुल सही बता रहे हैं। हार जो है ये स्त्रीलिंग में भी प्रयोग किया जाता है, पुल्लिंग में भी प्रयोग किया जाता है। तो इसका right answer option number D बिल्कुल सही हो जाएगा। वार जो है मित्र ये पुल्लिंग शब्द है, वार प्रहार जो है ये पुल्लिंग शब्द है, और धार जो है ये स्त्रीलिंग शब्द है, तार जो है ये भी पुल्लिंग शब्द है, लेकिन स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों पूछ रहा है तो हार इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 121, फटाफट आंसर दे देंगे। मैं काम से जा रहा हूँ, वाक्य में से का कारक है। मैं काम से जा रहा हूँ, वाक्य में से का कारक बताना है। 121 आपके सामने है, फटाफट आंसर दे देंगे मित्र, राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही, करण से ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने 122, फटाफट आंसर दे देंगे। भाववाचक संज्ञा छाटिए, भाववाचक संज्ञा छाटिए, फटाफट आंसर दे देंगे मित्र, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 22 का जिसका आ रहा है करुण, बिल्कुल सही आ रहा है। करुण जो है मित्र ये भाववाचक संज्ञा है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। गाय जो है मित्र ये जातिवाचक संज्ञा है, और दही जो है ये द्रव्यवाचक संज्ञा है, हिमालय जो है ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। तो इसमें पूछ रहा था भाववाचक संज्ञा, तो करुण इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। निम्नलिखित विशेष विशेषण युग्म में एक गलत है, यानी एक विशेषण दिया गया है और एक विशेष दिया गया है और दूसरा विशेषण, इसमें बताना है कौन सा युग्म गलत दिया गया है। फटाफट बताएंगे 123 का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही ताजी रोटी जो बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं, ये युग्म जो है गलत दिया गया, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 124, फटाफट आंसर दे देंगे। अन्वित का संधि विच्छेद कीजिए, अन्वित का संधि विच्छेद कीजिए, 124 का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही जिसका आ रहा है अनुप्लसित बिल्कुल सही आ रहा है, ऑप्शन नंबर बी वाले बिल्कुल सही है मित्र। इसमें कौन सी संधि है तो आपको पता है यण संधि है इसमें, ऑप्शन नंबर बी वाले बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 125 है, फटाफट आंसर दे देंगे। उसे क्या पता जिसे कभी कोई कष्ट ना हुआ हो, में कौन सा सर्वनाम है। इसमें पूछ रहा है कौन सा सर्वनाम है। क्वेश्चन नंबर 125 है आपके सामने, फटाफट आंसर दे देंगे।
तो बिल्कुल संबंधवाचक है, ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 126, फटाफट आंसर दे देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा। थ्री ऑप्शन यहाँ है, एक ऑप्शन यहाँ दिया गया है। घुड़दौड़ का समास विग्रह बताइए, घुड़दौड़ का समास विग्रह बता दीजिए और इसमें बताइए कौन सा समास है। फटाफट आंसर दे देंगे सभी मित्र। 126 का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो घुड़दौड़ में कौन सा समास है? तो आपको पता है इसमें तत्पुरुष समास है। तत्पुरुष समास का कौन सा संबंध तत्पुरुष है मित्र? घोड़े की दौड़, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 127, फटाफट आंसर दे देंगे। तिमिर शब्द का विलोम है, तिमिर शब्द का विलोम क्या होता है? फटाफट बताएंगे। तो बिल्कुल सही 27 का जिसका आ रहा है आलोक, बिल्कुल सही आ रहा है। तिमिर का अर्थ होता है अंधकार, आलोक का अर्थ होता है प्रकाश। तो तिमिर का विलोम पूछ रहा था, तो आलोक इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर आपको बताना है। जिस वाक्य में क्रिया सामान्य भूतकाल में है वो वाक्य का चयन करना है जिसमें सामान्य भूतकाल में क्रिया लिखी गई हो। फटाफट बताएंगे 128 का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही जो कह रहे हैं उसने पुस्तक पढ़ी, बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये वाक्य जो है सामान्य भूतकाल में है, ऑप्शन नंबर ये वाले बिल्कुल सही है मित्र। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर आपको बताना है। हवा का पर्यायवाची नहीं है, यानी हवा का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? फटाफट बताएंगे 29 का राइट आंसर क्या हो जाएगा। जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया है प्लीज मित्र वीडियो को लाइक कर देंगे। एक सौ उनतीस का जिसका आ रहा है ध्वज, बिल्कुल सही आ रहा है। ध्वज जो है मित्र ये हवा का पर्यायवाची नहीं है, ये झंडा पताका का पर्यायवाची होता है। ध्वज जो है ये हवा का नहीं होता। बयार समीर वायु जो है ये हवा के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर आपको बताना है। वह भाई जो अन्य माता से उत्पन्न हुआ हो कहलाता है, वह भाई जो अन्य माता से उत्पन्न हुआ हो कहलाता है। एक शब्द में उसे क्या कहा जाता है? 130 का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही जो बता रहे हैं अन्योदर, बिल्कुल सही बता रहे हैं, ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर आपको बताना है। शांत रस का अस्थाई भाव क्या है? शांत रस का अस्थाई भाव क्या है? फटाफट आंसर दे देंगे। क्वेश्चन नंबर 131 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल सही निर्वेद जो बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर आपको बताना है। सभी मित्र बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा।
फटाफट आंसर दे, फटाफट आंसर दे दीजिए 132 का। आपके सामने प्रश्न है, या अनुरागी चित्त की गति समझे ना कोई, ज्यो ज्यो बूढ़े श्याम रंग त्यों त्यों उज्जवल होए, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? ऑप्शन आपके सामने है, फटाफट बताएँगे इस वाक्य में कौन सा, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है। 132 का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही जो बता रहे हैं विरोधाभास अलंकार, बिल्कुल सही बता रहे हैं, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है 133 है आपके सामने, फटाफट इसका पंक्ति आपके सामने है, फटाफट आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर 133 का राइट आंसर क्या होगा? अति निकट गोदावरी पाप संघारणी, चल तरंग तरंगावती चारु संचारणी, इसमें बताना है कौन सा छंद है। 133 आपके सामने है, फटाफट सभी भाई बहन इसका राइट आंसर बता देंगे, गलती मत करना और इस क्वेश्चन को स्किप मत करना मित्र, ये क्वेश्चन टफ है तो इसके इसको बिल्कुल भी नहीं करना है। तो जो बता रहे हैं मन हरण बिल्कुल सही बता रहे हैं, ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है आपके सामने, फटाफट इसका आंसर दे देंगे। पुष्प की अभिलाषा ये कविता जो है ये किसके द्वारा लिखी गई? पुष्प की अभिलाषा ये कविता जो है ये किसके द्वारा लिखी गई थी? फटाफट आंसर देंगे। 134 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल सही जो बता रहे हैं माखनलाल चतुर्वेदी बिल्कुल सही बता रहे हैं, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। पुष्प की अभिलाषा कविता जो है ये माखनलाल चतुर्वेदी जी के द्वारा लिखी गई थी। नेक्स्ट है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। निम्न में कौन सा कथन सत्य नहीं है? निम्न में कौन सा कथन सत्य नहीं है आपसे पूछ रहा है। 135 का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही कौन सा सत्य नहीं है तो देख लेते हैं। संस्कृत में तीन वचन होते हैं, हाँ तीन वचन संस्कृत में होते हैं। हिंदी में दो वचन होते हैं, हाँ दो वचन होते हैं। हिंदी में दो लिंग होते हैं, हाँ हिंदी में दो लिंग होते हैं। संस्कृत में हिंदी की तरह दो लिंग होते हैं, नहीं संस्कृत में दो लिंग नहीं तीन लिंग होते हैं। स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और नपुंसकलिंग होते हैं, इसलिए यही गलत है। पूछ रहा था सत्य नहीं है तो ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ गलत लिखा गया है, इसलिए right answer option number D बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने 136, फटाफट इसका आंसर सभी भाई बहन बता देंगे। औंधी खोपड़ी मुहा औंधी खोपड़ी मुहावरे का अर्थ आपसे पूछ रहा है। 136 का बता देंगे मित्र राइट आंसर क्या हो जाएगा। जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया है प्लीज कर देंगे मित्र, आपके एक लाइक से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है, आपके अच्छे अच्छे कमेंट से मुझे बहुत ऊर्जा आती है। तो बिल्कुल सही 136 का जिसका आ रहा है मूर्ख होना, बिल्कुल सही बता रहे हो, ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। औंधी खोपड़ी मुहावरे का अर्थ होता है मूर्ख होना, ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है, फटाफट इसका आंसर दे देंगे। कौन सा वाक्य शुद्ध रूप से लिखा गया है, फटाफट बताएँगे। एक सौ सैंतीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा। वाक्य आपके सामने है, फटाफट आंसर दीजिए।
तो बिल्कुल सही जो बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही बता रहे हैं। तुझे कल तुझे कल कुछ हो जाए तो मैं कहीं का नहीं रहूँगा, बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखा गया है मित्र, ऑप्शन नंबर डी वाले बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। निम्नलिखित क्रियाओं में से कौन सी क्रिया अनुकरणात्मक नहीं है? अनुकरणात्मक का अर्थ होता है यानी रिपीटेड नहीं है, आपसे पूछ रहा है तो फटाफट आंसर देंगे कौन सी क्रिया है। तो अनुकरणात्मक जो है फड़फड़ाना में भी है, मिनमिनाना भी में है, हिनहिनाना में भी है, लेकिन झुठलाना जो है अनुकरणात्मक क्रिया नहीं है मित्र। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है, कौन सा सुमेलित नहीं है आपसे पूछ रहा है, फटाफट आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही, प्रेम वाटिक जो है ये रसखान की है, बिल्कुल सही है। बीजक जो है कबीर दास जी की है, बिल्कुल है। उर्वशी जो है रामधारी सिंह दिनकर जी की है, बिल्कुल सही है। लेकिन आंसू जो है मित्र ये सुमित्रा नंदन पंत की नहीं है, ये जयशंकर प्रसाद जी की है, इसलिए right answer option number B बिल्कुल सही हो जाएगा। चालीस है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। वचन के प्रयोग से जो वाक्य सही है उसका चयन करें। वचन की दृष्टि से जो वाक्य शुद्ध रूप से लिखा गया है उसका चयन करना है आपको। चालीस का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही, मेरे होश उड़ गए, ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही लिखा गया है। नेक्स्ट है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। राहुल ने पूजा की, ये कैसा वाक्य है? ये कैसा वाच्य है? फटाफट आंसर देंगे। कृतवाच्य है, क्रमवाच्य है या भाववाच्य है? फटाफट बताएंगे। एक सौ इकतालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जो बता रहे हैं कृतवाच्य बिल्कुल सही बता रहे हैं, ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है एक सौ बयालीस है आपके सामने, फटाफट आंसर दे देंगे। पुर और पुर, इसका उच्चारण स्थान एक समान है, इसका उच्चारण स्थान तो एक समान है परंतु अर्थ भिन्न भिन्न है। विकल्प का चयन कर जो सही अर्थ देते हैं उस विकल्प का चयन करना है जो सही अर्थ देते हैं। फटाफट आंसर दे देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल सही जो बता रहे हैं नगर और बाढ़, पहले पुर का अर्थ हो जाएगा नगर और दूसरे का अर्थ हो जाएगा बाढ़। Right answer option number C बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ तैंतालीस आपके सामने है, ध्रुव स्वामिनी की रचयिता कौन है? ध्रुव स्वामिनी की रचयिता कौन है? फटाफट आंसर दे देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा एक सौ तैंतालीस का।
तो बिल्कुल सही 143 का जिसका आ रहा है जयशंकर प्रसाद, बिल्कुल सही आ रहा है मित्र, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। आंसू, लहर, झरना, ये भी रचना है किसकी है? जयशंकर प्रसाद जी की है। तो पूछ रहा है ध्रुव स्वामिनी रचयिता कौन है? तो ध्रुव स्वामिनी के रचयिता जयशंकर प्रसाद जी हैं। ऑप्शन नंबर सी वाले बिल्कुल सही है मित्र। एक सौ चौवालीस आपके सामने है, फटाफट आंसर दे देंगे। एक सौ चौवालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जहां वाक्य की गति वाक्य की गति अंतिम रूप ले ले, विचार के तार एकदम टूट जाए, वहां किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? फटाफट आंसर दे देंगे। 144 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल सही मित्र, बिल्कुल सही जो बता रहे हैं पूर्ण विराम बिल्कुल सही बता रहे हैं। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। 144 का right answer option number D बिल्कुल सही है। जहां वाक्य की गति अंतिम रूप ले ले, विचार के तार एकदम टूट जाए, वहां भी पूर्ण विराम का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है, सभी भाई बहन इसका राइट आंसर बता देंगे। तो बिल्कुल सही, सा शा सा जो है ये व्यंजन जो है संघर्षी व्यंजन कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। आपको हम बता दें, अगर आप लोग इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं, आपको ये आंसर आपको पीडीएफ में मिल जाएंगे। अगर आप लोग इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम या व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम पर जुड़ने के लिए आप टेलीग्राम पर सीधे चैनल का नेम सर्च कर लेना, exam guruji by Arvind sir, और ज्वाइन हो जाना मित्र। वहां आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। बात करें क्लास की तो आपको शाम छः बजे हिंदी की क्लास मिलती है डेली। जीके और साइंस की क्लास शाम साढ़े सात बजे होती है। रीजनिंग की क्लास सुबह दस बजे होती है और मैथ की क्लास दोपहर साढ़े बारह बजे होती है। मित्र एक भी क्लास मिस मत करिएगा क्योंकि आपको वर्दी लेनी है। तो मित्र आज की इस वीडियो में बस इतना ही। सभी को बाय बाय, सभी को नमस्कार। और हाँ, आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना मित्र। जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया है प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। सभी को बाय बाय, सभी को नमस्कार। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।